Hello students, welcome once again to the UNIQUE CLASSES and 11th physics CBSE. हम कर रहे थे चैप्टर नंबर 1 and this is a session number second. हमने लास्ट सेशन में यूनिफिकेशन एंड रिडक्शन तक का काम कर लिया, जिसके अंदर हमने डिस्कस किया था कि physics के अंदर बड़ा ही अच्छा एक क्वेस्ट है जिसमें हम चाहते हैं कि हमारे पास काफ़ी सारे रूल्स, काफ़ी सारे लॉज हैं। एक तो रूल्स बहुत सारे हम निकाल रहे हैं, निकल रहे हैं, जिससे हम नेचर के लॉज को सीख रहे हैं कैसे वो काम करते हैं। उसके अलावा एक क्वेस्ट ऐसा चल रहा है, एक ऐसी कोशिश जारी है कि जिससे हम यूनिफाई कर सकें इन सारे रूल्स को। मतलब मोटिव तो अल्टीमेटली यही है कि हम क्या कर सकें, हम एक ही रूल बना दें। हम क्या करें, सिर्फ एक ही रूल या एक ही लॉ ऐसा हो जिससे हम हर फिनोमिना को एक्सप्लेन कर पाए। क्लियर? तो बट क्वेस्ट जारी है, आगे चलते हैं। ये थी प्रीवियस वीडियो की बात कनेक्ट करने के लिए, रिकैप कहानी अब तक, और अब आगे तो हम इस चैप्टर के अंदर आते हैं। अब हमें जो डिस्कस करना है that is scope and excitement. Scope and excitement माने कि जब आप physics पढ़ रहे हैं, physics के फील्ड के अंदर जब आ गए हैं तो क्या स्कोप है, कहाँ तक हम जा सकते हैं, कहाँ तक एक्सप्लोर कर सकते हैं physics को, क्या है इसकी ब्रांचेस, क्या है इसकी सब ब्रांचेस, ये सब कुछ। ठीक है, तो अगर हमें स्कोप या एक्साइटमेंट के बारे में पढ़ना है, जानना है, तो हमें पता होना चाहिए कि physics के अंदर हम करते क्या क्या हैं। बेसिकली अगर हम अब क्या करते हैं physics के अंदर, ये तो बहुत डेप्थ की बात है, बहुत ज़्यादा चीज़ें हैं। हमने लास्ट टाइम भी डिस्कस किया था कुछ एक चीज़ों को कवर करने की कोशिश करते हैं कि देखो physics के अंदर हम बेसिकली दो कैटेगरी बना सकते हैं। एक को हम कहेंगे मैक्रो physics, क्या कहेंगे? मैक्रो physics. और मैक्रो physics माने बड़ी physics, सिंपल भाषा में कह सकते हैं इसको कि बड़ी चीजों की स्टडी कर रहे हैं आपने यहाँ पे, बड़ी चीजों की स्टडी। क्लियर? माइक्रो physics क्या कहेंगे दूसरी को? माइक्रो physics. अब माइक्रो physics माने छोटी चीजों की स्टडी कर रहे हैं इसके अंदर। लाइक, uh, इसमें हम स्टडी करेंगे एटॉमिक लेवल पे, क्लियर, एटम की स्ट्रक्चर वगैरह, न्यूक्लियाई लेवल पे न्यूक्लियस की स्टडी वगैरह, nuclei is a plural of nucleus, ठीक है। और sub atomic particles, sub atomic particles, nuclear reactions, ये सब जो छोटी छोटे लेवल की चीजें हैं इनके बारे में हम स्टडी करते हैं। लाइक नैनो physics यहां पे स्टडी करेंगे, और इसके अंदर, इसके अंदर हम स्टडी करेंगे थर्मोडायनामिक्स। थर्मोडायनामिक्स यानी कि हीट से रिलेटेड चीजें, इंजन का जो वर्किंग होता है वो उसमें आता है, ठीक है। और हम इसमें क्या रीड कर सकते हैं, motion रीड कर सकते हैं, जिसको हम कहेंगे मैकेनिक्स physics के लैंग्वेज में, कि कोई भी बॉडी किस तरह से motion कर रही है, कैसे मूव कर रही है, क्या उसके कॉन्सिक्वेंसेस होने वाले हैं, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। इलेक्ट्रिसिटी रीड कर सकते हैं, मतलब इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म, ईएम पढ़ सकते हैं हम इसमें, शॉर्ट में लिख रहा हूँ एक बारी में। और ऑप्टिक्स रीड कर सकते हैं, तो ऐसा बहुत सारा काम है। बेसिकली आप ये समझो कि यहाँ पे हम बड़े साइज की physics, ठीक है, जो मैक्रो है, मैक्रो माने बड़ी physics, यहाँ पे आप देखो कि एक आपको कॉमन चीज मिलेगी मैक्रो वाले के अंदर कि जो भी हम स्टडी कर रहे हैं वो एक्सप्लोर तो नेचर के रूल कर रहे हैं, but on a greater scale, larger scale, बड़ी चीजों में स्टडी कर रहे हैं। और यहाँ पे हमारा स्केल छोटा हो गया, माइन्यूट हो गया, ठीक है। और एक्चुअली एक और भी अभी ब्रांच इंट्रोड्यूस की गई है, mesophysics, that is called mesophysics. अब मीजोफिजिक्स क्या है, इनके बीच की चीजें कुछ खास बात नहीं है, हाँ माइंड में रिमाइंड आई तो मैंने आपको बता दी। मैक्रो में बड़ी चीजें, माइक्रो बहुत छोटी चीजें, मीजो में इंटरमीडिएट चीजों की फिजिकल स्टडी की जाती है, ठीक है। तो अब आपको ये पता लग गया कि physics के अंदर कितना वास्ट, कितना वास्ट स्कोप है, कितनी वास्ट डेप्थ है, तो कितनी ब्रांचेस हैं इसकी, किसी ब्रांचेस, किसी भी ब्रांच को हम एक्सप्लोर कर सकते हैं आगे जाकर के, है ना। अभी तो हमारे सिलेबस के अंदर जो आएगा हमें वो डिस्कस करना है, जो हमारा प्रिस्क्राइब्ड सिलेबस है वो करना है, हाँ, और वो भी क्लासरूम में उतना ही करना है, वो तो करना ही करना है। उसके अलावा अगर आप करना चाहते हो तो वो अब से भी आपकी खुद की चॉइस है, आप पर डिपेंड है आप क्या क्या करना चाहते हो। तो अब आपको स्कोप और एक्साइटमेंट समझ में आ जाएगा इजीली। और वापस रिमाइंड करा दूं, ये चैप्टर हमारा बिल्कुल बेसिक चैप्टर है, इसको एग्जाम, इसको मार्क्स के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे तो इसकी इंपॉर्टेंस बहुत कम हो जाती है। और अगर इसको जनरल हम इंट्रोडक्टरी चैप्टर देखें कि हम ये, ये चैप्टर क्यों लाया गया है, सोचो, क्योंकि जब बच्चों ने physics लिया तो उनको पता तो होना चाहिए ना कि जो चीज आपने ली है वो चॉइस आपकी गलत नहीं है। That is why this chapter is intended for only and only. Okay? And रही बात स्कोप ऑफ physics की, तो आप देख सकते हो कि हम physics के अंदर कहां से लेकर कहां तक की स्टडी करते हैं। लेंथ की बात करें तो हम एक एटम के साइज, एटम के साइज से लेकर के गैलेक्सी के साइज तक की स्टडी यहाँ पे करते हैं, ठीक है। मास की बात करें तो एक छोटे से इलेक्ट्रॉन के मास, इलेक्ट्रॉन के मास से लेकर के इस पूरे गैलेक्सी के मास तक की स्टडी करेंगे हम इसके अंदर, ठीक है। और अगर टाइम की बात करें तो बहुत छोटे सब एटॉमिक ट्रांजिशंस जो कि बहुत कम टाइम होता है, सेकंड्स का भी कुछ पार्ट, बहुत कम पार्ट, वहां से लेकर के इस यूनिवर्स की पूरी एज जो कि नियरली 14 बिलियन समथिंग ईयर्स है, ओके, वहां तक हम स्टडी करते हैं। तो क्या स्कोप है इसका, आई थिंक मुझे अब कन्वे करने की ज़रूरत नहीं है। क्या डेप्थ है इसकी, वो मुझे कन्वे करने की ज़रूरत नहीं है। तो this is what the physics is all about. रही बात एक्साइटमेंट की, कि physics में क्या एक्साइटमेंट है, तो ये अपने आप में एक मजाक सा हो गया कि physics में क्या एक्साइटमेंट है, बट let me explain कि क्या एक्साइटमेंट है physics के अंदर। देखो कि फॉर एन एग्जाम्पल, आपको physics का मैंने सिंपल सा फैक्ट बताया था कि physics का मतलब क्या है, to explore the laws of nature. Nature जो है खेल रही है, अपने आप कुछ ना कुछ काम चल रहा है, बट कुछ एक लॉज उसके अंदर फॉलो हो रहे हैं, हमें नहीं पता क्योंकि हमें नेचर तो आके बताने वाली है नहीं, तो हमें देख करके सीखने पड़ेंगे क्या रूल्स हैं क्या रूल्स नहीं हैं। आपको मैंने एक एग्जाम्पल दिया था लास्ट वीडियो में, फिर रिकॉल करते हैं कि अगर आप क्रिकेट मैच देखने गए हैं और मान लो कि उन्हीं दो टीम्स को सिर्फ पूरी दुनिया में क्रिकेट खेलना आता है, उन्हीं को रूल्स पता है, आपको कोई रूल नहीं पता, बट जब आप खेलने के लिए, सॉरी, देखने के लिए ग्राउंड में गए हैं, जब आप मैच देख करके वापस आएंगे तो कुछ ना कुछ रूल आप समझ आएंगे। फॉर एन एग्जाम्पल, आपने ये रूल वहां से समझ लिया कि अगर, अगर बॉल बाउंड्री क्लियर करती है, बाउंड्री क्लियर करती है तो 4 या 6 रन मिलते हैं, है ना, और अगर टच करके क्लियर करती है तो 4, और अगर डायरेक्टली क्लियर करती है तो 6। मिल गया, आपको पता चल गया, किसी ने बताया नहीं, आपने जस्ट ऑब्जर्व किया कि जब भी ऐसा कुछ हो रहा था तो 6 स्कोर बोर्ड में इंक्रीज हो रहा था, तो ऐसा कुछ हो रहा था तो 4 इंक्रीज हो रहा था। इट मीन्स आपने खुद बना सकते हो अपना, लाइक मैंने देखा तो मैं अपना रूल बना दूंगा। सपोज जो अपना, अब फिर एक बच्चे का रेफरेंस ले लेते हैं क्योंकि आपसे डायरेक्टली इंटरेक्ट करना पॉसिबल नहीं है। तो सपोज चिंटू देखने गया था मैच और चिंटू ने रूल बना लिया, तो वो क्या नाम रख देगा इसका, Chintu's rule of fours and sixes, ठीक है, अ, चलो लिखते नहीं है, Chintu's rule of fours and sixes. Whenever a ball travels through the boundary without hitting anything, it is declared as 6 and otherwise 4, ठीक है। तो ये रूल चिंटू ने देखा, बनाया थोड़ी है। क्लियर हुई बात? तो अब उसे कितनी खुशी होगी जब उसे कुछ पता चला बिना किसी के बताए। तो पहली बात तो एक्साइटमेंट यही है कि अगर आपको इस नेचर के, इस यूनिवर्स के लॉज के बारे में पता लग रहा है बिना नेचर के बताए, जो कि इम्पॉसिबल है, बताने से तो रही नेचर। तो फर्स्ट एक्साइटमेंट ये है। सेकंड एक्साइटमेंट क्या है कि उन्हीं लॉज को हम यूज करते हैं अपने अकॉर्डिंग, अपने अकॉर्डिंग हम उनको यूज कर सकते हैं, हम जो भी एक्टिविटी करते हैं उनको बेटर करने के लिए। फॉर एन एग्जाम्पल फ्रिक्शन की बात करें तो फ्रिक्शन, आई थिंक आपको बेसिक आइडिया है फ्रिक्शन का कि जब भी motion होता है, motion के अंदर जो अपोजिंग फोर्स है वो फ्रिक्शन है, डिटेल में भी नहीं जाएंगे। तो देखो हमें जहां पे फ्रिक्शन चाहिए हम बढ़ा देते हैं, लाइक टायर्स में फ्रिक्शन चाहिए हम ग्रिप बना देते हैं, जहां फ्रिक्शन नहीं चाहिए वहां पे हम स्मूथ कर देते हैं।
हमें पता चला, आइडिया था, तभी तो हमने ये काम किया ना कि जहाँ पे चाहिए वहाँ बढ़ा दिया, जहाँ पे नहीं चाहिए वहाँ पे घटा दिया। This is excitement, काम ईजी होने लग गया। ठीक है, अब उसकी हेल्प से हम न्यू न्यू टेक्नोलॉजिकल मेथड्स ला सकते हैं, न्यू टेक्निक्स ला सकते हैं, न्यू गैजेट्स ला सकते हैं, न्यू इन्वेंशंस कर सकते हैं, सुपर न्यू एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं, बिल्कुल न्यू एक्सपेरिमेंट करके एक नया रिजल्ट निकाल कर ला सकते हैं। तो ये एक्साइटमेंट नहीं है तो क्या? हाँ, क्लासरूम के अंदर जरूर मैं मानता हूँ कि अगर जब तक थ्योरी चल रही है तब उसके अंदर थोड़ी एक्साइटमेंट कम हो जाती है, बट उसके अंदर भी वो डिपेंड करता है हमारे खुद के ऊपर कि हमारी इमेजिनेशन कितनी स्ट्रोंग है, कि हम इमेजिन कर पाए। क्लियर? देखो, जहाँ पे कुछ भी नहीं है, अगर कहीं पे लैब लोग कुछ भी नहीं है, अगर कॉपी कुछ भी नहीं है, तो भी कोई फैसिलिटी नहीं है। अगर आप कहो कि हमारे स्कूल में नहीं कुछ कराते एक्सपेरिमेंट वगैरह या सो एंड सो कोई भी प्रॉब्लम है, सो इमेजिनेशन तो कोई नहीं रोक सकता ना आपकी। तो आप इमेजिन कर सकते हैं, आप ऑनलाइन मेथड्स एक्सप्लोर कर सकते हैं, ऑनलाइन लैब से एक्सप्लोर कर सकते हैं। ठीक है, तो वो लिटरली हम पे डिपेंड करने वाला है कि हम कितना एक्सप्लोर करते हैं। बट अगर कोई कहे कि physics के स्कोप में कोई कमी है, physics के एक्साइटमेंट में कोई कमी है, तो ऐसा तो है नहीं। क्लियर? तो मूविंग अहेड, जो डिस्कस करना है, now we have to have a little discussion about physics, technology and society, कि ये आपस में कैसे लिंक्ड हैं, physics, टेक्नोलॉजी एंड सोसाइटी। तो पहले पहले आपको इन सबको सेपरेटली क्लियर होना चाहिए कि आप इनको समझ पाएँ कि क्या क्या चीज़ें हैं। physics हम जान रहे हैं कि क्या होती है, जान चुके हैं ऐसा तो नहीं कह सकते। टेक्नोलॉजी क्या है? टेक्नोलॉजी को इजी लैंग्वेज में अगर कवर करें तो टेक्नोलॉजी का मतलब कि जो भी अगर हमारे पास कोई नॉलेज है, उस नॉलेज को हम किसी प्रोडक्टिव वे में कुछ एक न्यू गैजेट बनाने के लिए, कोई न्यू प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए यूज़ करते हैं, तो उसे हम टेक्नोलॉजी कह देते हैं। और सोसाइटी, सोसाइटी आप जानते हो कि जो भी ग्रुप ऑफ पीपल है वो क्या होगी, सोसाइटी, जो किसी ना किसी तरीके से डायरेक्टली इनडायरेक्टली एक दूसरे पे डिपेंड रहते हैं। क्लियर? और जो इंसान है, जो एक ह्यूमन है, human is a social animal, ये भी आपने कहीं ना कहीं शायद पढ़ा हो। तो सोसाइटी, टेक्नोलॉजी एंड physics, इसका बेसिक आइडिया हमें मिला। अब हमें ये देखना है कि क्या ये इंटरलिंक्ड है या नहीं है। हमारे इस डिस्कशन का ये मोटिव है कि कैसे ये एक दूसरे को अफेक्ट करती हैं, क्या टेक्नोलॉजी सोसाइटी को अफेक्ट करती है या नहीं। अब physics और टेक्नोलॉजी इनको क्लियर करें, ये तो डायरेक्टली लिंक्ड है क्योंकि physics तो टेक्नोलॉजी की बिहाइंड की साइंस है। ठीक है, तो बात रहेगी टेक्नोलॉजी और सोसाइटी की, क्या टेक्नोलॉजी और सोसाइटी आपस में लिंक्ड है या नहीं है। तो I think इसको एक छोटा सा बच्चा भी अच्छे से समझ सकता है और आप भी काफ़ी ब्रिलियंट हो, समझ सकते हो, और अपना चिंटू भी समझ लेगा अच्छे से कि टेक्नोलॉजी और सोसाइटी आपस में लिंक है या नहीं।
है? What do you think? है। ओके, सो कैसे है कि टेक्नोलॉजी, देखो कभी भी अगर न्यू टेक्नोलॉजी आएगी तो पहली बात ये सोचो कि वो आएगी किसके लिए। अगर सोसाइटी में उसका यूज़ नहीं होगा तो उसको यूज़ कौन करेगा? तो ये तो सेंसलेस बात होगी ना। तो ये ऐसा ही डिस्कशन है, बट हाँ डिस्कशन करना जरूरी है टू एनलाइट आवर सेल्फ कि physics के अंदर हम स्कोप की बात कर रहे हैं, एक्साइटमेंट की बात कर रहे हैं, तो ये एक एप्लीकेशन की बात है कि हम जो भी साइंसेस ले रहे हैं, और यहाँ पे हम physics के साथ ब्रॉड करते हैं थोड़ा हमारा कॉन्सेप्ट कि जो भी साइंसेज हैं उसकी हेल्प से जो भी टेक्नोलॉजी हमने डेवलप करी वो अल्टीमेटली काम आनी है सोसाइटी के। ठीक है, कोई भी न्यू इक्विपमेंट हमने बनाया, कोई भी न्यू गैजेट बनाया, कोई भी न्यू रिसर्च करके हमने न्यू रिजल्ट निकाला, वो रिजल्ट हम इम्प्लाई कहाँ करेंगे? सोसाइटी के अंदर इम्प्लाई करेंगे, ताकि सोसाइटी का जो वर्क है वो ईजी हो जाए, वो मोर प्रोडक्टिव हो जाए, आउटकम्स ज़्यादा अच्छे आएँ, ठीक है, एफिशिएंसी बढ़ जाए। क्लियर? फॉर एन एग्जाम्पल हम कोई एक एग्जाम्पल कंसिडर करें तो लाइक हम इंजन का एग्जाम्पल ले लेते हैं। इंजन के अंदर भी बहुत पहले चलते हैं तो स्टीम इंजन की बात करें, स्टीम इंजन जो है वो क्या है? एक टेक्नोलॉजी है, बहुत पुराना हो गया अब तो वो, अब तो बहुत अच्छी सी ट्रेन्स आ रही हैं, है ना, इलेक्ट्रिक ट्रेन्स आ रही हैं, बुलेट ट्रेन्स आ रही हैं, मैगलेव ट्रेन्स आ रही हैं, बहुत सारी ट्रेन्स आ रही हैं। तो इंजन, जब स्टीम इंजन बना तो स्टीम इंजन से क्या हुआ? सोसाइटी में फ़र्क पड़ा या नहीं पड़ा? ट्रांसपोर्टेशन बहुत बेटर हो गया, एक ट्रांसपोर्टेशन के अंदर रेवोल्यूशन आ गया, है ना। जब उसके अंदर अब सोचो कि डीजल इंजन आया होगा तब क्या हुआ होगा, और उसके बाद जब इलेक्ट्रिक इंजन आ रहा है और वो भी ज़्यादा एफिशिएंसी के इंजन आ रहे हैं। क्लियर? अब इंजन एक नए तरह का आना और इंजन की अगर एफिशिएंसी हम बढ़ा रहे हैं, एफिशिएंसी सिंपल वर्ड में कहें कि एक लिमिटेड फ्यूल के अंदर कितना वो वर्क कर पा रहा है, कितनी एनर्जी जनरेट कर पा रहा है, वो एफिशिएंसी है, जिसको अपने सिंपल लैंग्वेज में माइलेज कह देते हैं। तो अगर एफिशिएंसी हम डे बाय डे इंजन की बढ़ाएँ तो क्या सोसाइटी पे फर्क पड़ेगा? ट्रांसपोर्टेशन ईजी हो जाएगा, हर किसी को अवेलेबल हो जाएगा, है ना। क्लियर? और, और टेक्नोलॉजी में क्या बात कर सकते हैं आपने कि जब एयर ट्रांसपोर्टेशन पॉसिबल हुआ तो ईजीली बहुत सारे लोग एक जगह दूसरी जगह से जाना, दूसरी जगह पर जाना, उन्होंने ट्रैवल करना स्टार्ट कर दिया। नहीं तो हम ऐसा कभी इस तरह का ट्रांसपोर्टेशन इमेजिन नहीं कर सकते कि आदमी आराम से कि अमेरिका में खड़ा है तो वो अफ्रीका में जाने की सोच ले विदाउट द एयर ट्रांसपोर्ट, है ना। तो जो भी टेक्नोलॉजी है उसका सोसाइटी पे इम्पैक्ट पड़ने वाला ही है। Clear? So I think you got that. अब इसको अगर ये एग्जाम में आता है लिखने के लिए तो इसको अपने वर्ड्स के अंदर हम लिखेंगे, और फिर भी अगर एक बेसिक आउटलाइन चाहिए तो हम नोट्स प्रेफर कर सकते हैं, और नोट्स मैं आपको प्रोवाइड करने की कोशिश करता हूँ डिस्क्रिप्शन के अंदर, अभी जिस तरह के भी रेडी है, और उसको टाइम टू टाइम अपडेट करता रहूँगा मैं आपके लिए। ओके, और हम इस चैप्टर में अब आगे बढ़ते हैं। ओके, सो नेक्स्ट हमें डिस्कस करना है यूनिवर्सल फोर्सेस। यूनिवर्सल फोर्सेस से हमारा जो मीनिंग है वो है कि इस पूरे यूनिवर्स को गवर्न करने वाली फोर्सेस। अब फोर्सेस का क्या मतलब है? अगर नाइन्थ की बेसिक डेफिनेशन उठा लें हम तो एनी पुश और पुल इज कॉल्ड फोर्स, है ना। कोई भी चीज़ किसी को रिपेल कर रही है, कोई अट्रैक्ट कर रही है, कोई किसी के पास आ रही है, दूर जा रही है, ये सब चीज़ें क्या है, ये चीज़ें इसमें रिस्पॉन्सिबल कौन है? फोर्स रिस्पॉन्सिबल है। और जितनी भी इस वर्ल्ड के अंदर, वर्ल्ड भी नहीं, हम और बड़ा वर्ड यूज कर रहे हैं, इस पूरे यूनिवर्स में जो भी फिनोमिनाज हो रहे हैं वो इन चारों में से किसी एक की वजह से हो रहे हैं। यही है वो जिसकी वजह से कुछ भी हो रहा है, ठीक है, चाहे कोई पास आ रहा है चाहे कोई दूर जा रहा है, पार्टिकल्स वगैरह, ठीक है। सो अब ग्रेविटेशनल फोर्स की बात करते हैं। सबसे पहली फोर्स हमारे पास है ग्रेविटेशनल फोर्स, ठीक है। वह सबसे ज्यादा नोन जो है हमें वो ग्रेविटेशनल फोर्स है। आफ्टर दैट इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स ये नॉन होगी, और थोड़ी जानकारी इसकी भी हो सकती है शायद आपको। न्यूक्लियर फोर्स न्यूक्लियस के अंदर प्रेजेंट होती है, ये सबसे लेसर नॉन फोर्स है वीक न्यूक्लियर फोर्स। और ये सबसे बाद में भी डिस्कवर हुई हैं ये फोर्सेस, ये दोनों, क्योंकि ये बहुत छोटे स्केल पे काम करती हैं। बात करते हैं एक एक करके इन सब की कि जो ग्रेविटेशनल फोर्स है, let me change the colour, जो ग्रेविटेशनल फोर्स है ये किसके बीच में काम करती है, ये हमें पता होना चाहिए कि ग्रेविटेशनल फोर्स काम कहाँ करती है। तो ये काम कहाँ करती है? किन्हीं भी दो मैसिव बॉडी के बीच में। मैसिव मतलब बड़ी वाली नहीं, मैसिव मतलब कोई भी दो बॉडी जिसमें मास हो, लाइक अगर ये मार्कर का कैप है और ये मार्कर है, इन दोनों के पास कुछ ना कुछ मास है, तो क्या इनके बीच में ग्रेविटेशनल फोर्स है? Yes, the answer is yes है। बहुत कम है, इतनी नहीं है कि कोई किसी को अट्रैक्ट कर ले, हाँ, बट अर्थ और हमारे बीच में ग्रेविटेशनल फोर्स है, है, और इतनी है कि अर्थ ने हमें अट्रैक्ट कर रखा है, है, क्योंकि अर्थ का साइज बहुत बड़ा है। हमने इसका एक्सप्रेशन भी पढ़ा है, F is equal to G M one M two by R square. अगर हम रिकॉल करें तो एम वन एम टू क्या होता था? Mass of the two bodies. R क्या होता था? उन दोनों बॉडीज के सेंटर के बीच का डिस्टेंस। जी क्या होता था? यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट, जिसके बिहाफ पे हमने समझाया था कि क्यों moon is bound to the earth, घूम रहा है ना चारों तरफ, और क्यों planets are bound to the sun, ये हमने डिस्कस करा था, ठीक है। हमने मतलब किसी और टीचर के साथ आपने करा होगा, नाइन्थ के अंदर आपने पढ़ा था। तो ग्रेविटेशनल फोर्स किन के बीच में लगती है? किन्हीं भी दो बॉडीज के बीच में लगती है, क्लियर। और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स ये कहां लगती है? किन्हीं भी दो चार्ज्ड बॉडी के बीच में लगती है, किन्हीं भी दो चार्ज्ड बॉडी के बीच में लगती है। इसका मतलब ईएम फोर्स के लिए बॉडी का चार्ज होना जरूरी है, इसके लिए सिर्फ बॉडी का होना जरूरी है, यहाँ पे बॉडी के पास चार्ज भी होना जरूरी है। अगर मैं कहूँ इस मार्कर और इस, सॉरी, इस कैप और इस मार्कर के बीच में क्या कोई फोर्स लगेगी? अगर, अ, क्या कोई इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स लगेगी अगर इन पे चार्ज जीरो है तो? तो आंसर इज नो। इन पे जब तक कोई भी चार्ज नहीं है तब तक कोई भी फोर्स नहीं लगने वाली। अदरवाइज किस तरह की लगती है वो हमें पता है।
इसका भी हमें कुछ बेसिक आइडिया है कि अगर चार्जेस लाइक हैं पॉजिटिव पॉजिटिव नेगेटिव नेगेटिव तो रिपल्सिव लगती है, और चार्जेस अनलाइक हैं पॉजिटिव नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव तो अट्रैक्टिव लगती है। I think you are getting me. नहीं तो हम इसको लिख देते हैं कि इसका नेचर अट्रैक्टिव या रिपल्सिव दोनों हो सकता है। अगर पॉजिटिव पॉजिटिव है या फिर नेगेटिव नेगेटिव है तो कैसा होगा? रिपल्सिव। दो चार्जेस आपस में पास में नहीं आएंगे, एक दूसरे को दूर पुश करेंगे कि पॉजिटिव पॉजिटिव लेकर आए तो ये दूर जाएंगे, और अगर पॉजिटिव और ये नेगेटिव हुआ अगर तो ये पास आएंगे। ठीक है, ये पास आएंगे, just like north and south pole. Clear? और इसके अंदर कभी भी रिपल्शन वाला नेचर नहीं आता कि हम ये कह सकते हैं कि ये दो बॉडीज आपस में अट्रैक्ट नहीं कर रही क्योंकि इनका मास बहुत कम है, बट अर्थ हमें अट्रैक्ट कर रही है, मून को अपने पास बाउंड कर रखा उसने, सन को प्लैनेट, सन ने प्लैनेट्स को बाउंड कर रखा है इंक्लूडिंग अर्थ। बट ऐसा हम नहीं कहेंगे कभी भी ग्रेविटेशनल में हमें सुनने को देखने को नहीं मिलेगा कि इसकी वजह से कोई रिपेल हो रहा है। तो this is totally attractive force. ठीक है, ये टोटली अट्रैक्टिव फोर्स है। दूसरी बात करें तो ये एक लॉन्ग रेंज फोर्स है। कैसी फोर्स है? लॉन्ग रेंज फोर्स। बड़ा ही इंपॉर्टेंट फैक्टर है ये। लॉन्ग रेंज फोर्स का मतलब क्या है कि इसका जो फील्ड ऑफ एप्लीकेशन है कि एक बॉडी कितनी दूर वाली बॉडी पे फोर्स लगा सकती है। तो आप देख लो कि सन प्लैनेट्स पे फोर्स लगा रहा है, तो ये दो चार किलोमीटर पे तो है नहीं, तो लॉन्ग रेंज है या नहीं है? है। और सिमिलरली इसके अंदर भी ये भी लॉन्ग रेंज फोर्स है, ये भी कैसी है? लॉन्ग रेंज फोर्स है। ठीक है, अब आगे चलते हैं, नेक्स्ट डिस्कशन करते हैं। फिर अगर अपने नेक्स्ट बात करें तो देखो इन चारों फोर्सेस में से अगर हम रैंक दें किसी को, इन सबको ही रैंक दें, रैंक वन टू थ्री फोर, चार ही हैं क्योंकि, कि कौन से सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट है, कौन से सबसे वीकेस्ट है और कौन से उनके बीच में लाई करती है सेकंड थर्ड पे, तो इसको जो रैंक मिलेगा, ग्रेविटेशनल फोर्स को जो रैंक मिलेगा वो रैंक इसको मिलने वाला है रैंक नंबर फोर, लास्ट रैंक, इसको रैंक मिलेगा फोर्थ। अब रैंक का मतलब एग्जाम के अंदर हमें रैंक फोर नहीं लिख करके आना क्योंकि हमारी थिंकिंग को, अ, शायद एग्जामिनर समझे ना समझे, इसका आपको लिख करके आना है this is the weakest force. अगर पूछा जाता है तो वो तो आपको समझदार हो ही कि ये वीकेस्ट फोर्स है, सबसे कमजोर कौन सी फोर्स है, यही वाली फोर्स सबसे कमजोर है। एक्चुअली ये जो फोर्सेस के नेम लिखे हैं ये एज पर देयर रैंक ही लिखे हैं इन द इंक्रीजिंग ऑर्डर। ये सबसे मतलब लीस्ट सबसे वीकेस्ट फोर्स है, ये उससे थोड़ी स्ट्रांग है, ये उससे थोड़ी स्ट्रांग है और वो सबसे ज्यादा स्ट्रांग है। ठीक है, आर यू गेटिंग मी? और इसका रैंक क्या होगा फिर? आई थिंक अभी पूछने वाली बात रही नहीं। इसका रैंक बन गया है फोर्थ, सॉरी सॉरी सॉरी, इसका रैंक हो गया है सेकंड, ये सेकंड रैंक पर है। और इसका एक्सप्रेशन वैसे हमने देखा नहीं है, बट अगर मैं आपको बताऊं तो आपको अभी याद हो जाएगा। It is F is equal to K Q one Q two by R square, similar to that, बिल्कुल सिमिलर है। ठीक है, यहाँ पे दो बॉडीज का मास लेते थे, यहाँ दो बॉडीज के ऊपर चार्ज लेते थे, क्योंकि यहाँ पे चार्ज जरूरी है। ये डिस्टेंस है उनके सेंटर के बीच का, ये भी डिस्टेंस है दोनों चार्ज्ड बॉडी के सेंटर का, क्लियर, सेंटर्स के बीच का। यहाँ पे जी भी एक कांस्टेंट था, यहाँ पे के भी एक कांस्टेंट है, क्लियर। इसकी भी एक फिक्स वैल्यू थी six point six seven into ten power minus eleven with the units, और इसकी भी फिक्स वैल्यू है nine into ten power nine. बाकी हमें इसकी बात करने की फिलहाल कोई जरूरत नहीं है। हाँ, तो ये हमारी पुरानी फोर्सेस हैं, लॉन्ग रेंज फोर्सेस हैं, चार्जेस के बीच में लगती हैं, मास के बीच में लगती हैं। और जो ये न्यूक्लियर फोर्सेस बची दो, ये बहुत छोटे लेवल पे काम करती हैं, ये बहुत छोटे लेवल पे काम करती हैं। इनका जो ड्रॉबैक है कि ये काफ़ी लेट जो डिस्कवर हुई हैं, वो इसीलिए लेट डिस्कवर हुई हैं because they are short range force. कैसी है ये? Short range force. अगर बात करें तो कहां तक काम करते हैं ये? टेन की पावर माइनस फिफ्टीन मीटर, टेन की पावर माइनस फिफ्टीन मीटर एक न्यूक्लियस का साइज होता है ये। That's why this is nuclear force, कि सिर्फ ये न्यूक्लियस का जो रेडियस है ना, वहां तक ही ये फोर्स लगती है, उसके अलावा ये फोर्स लगने वाली नहीं है। क्लियर? ये फोर्स भी अट्रैक्टिव ही होती है। कैसी होती है? अट्रैक्टिव ही होती है ये फोर्स भी। क्लियर? अब देखो कि हमें पता है न्यूक्लियस के अंदर ढेरों प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स रहते हैं। अब न्यूट्रॉन्स तो देखो, अ, जीरो चार्ज है, वो कुछ तंग करेगा नहीं, बट प्रोटॉन और प्रोटॉन, दो प्रोटॉन को एक साथ कैसे रख सकते हो आप? क्योंकि हमें इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स के बारे में पता है ना कि पॉजिटिव पॉजिटिव एक दूसरे को रिपेल करेंगे, कभी एक साथ रहना चाहेंगे क्या? नहीं, ऐसे छोड़ोगे तो वो ऐसे हो जाएंगे। तो अब एक न्यूक्लियस इतना छोटा सा, उस एक न्यूक्लियस के अंदर ढेरों प्रोटॉन रखे हुए हैं, तो क्या वो बाहर नहीं आना चाहते? आना चाहेंगे according to this force. But अगर नहीं आ रहे तो एक फोर्स और होगी इससे भी बड़ी, जिसने उनको बाइंड कर रखा है, और वो फोर्स कौन सा है? है वो फोर्स यही वाली है। और देख लो, अगर इसका रैंक दूं मैं, इसका अगर रैंक दूं तो इसका रैंक क्या आने वाला है? इसका रैंक आएगा रैंक वन, फर्स्ट चैंपियन फोर्स है ये भाई, रैंक फर्स्ट।
क्लियर? और फिर है वीक न्यूक्लियर फोर्सेस। ये भी शॉर्ट रेंज फोर्स ही है, ये भी लॉन्ग रेंज फोर्स नहीं है, बल्कि ये उससे भी छोटी है या उसके कंपैरिजन है। Ten raised to power minus fifteen से ten raised to power minus sixteen metre लगभग इतनी रेंज है इसकी, वही न्यूक्लियस के लिए। और ये कहाँ काम करती है? अच्छा, ये किन के बीच में काम करती है, ये मैं लिख देता हूँ। ये काम करती है न्यूक्लियॉन्स के बीच में। एंड जब मैं न्यूक्लियॉन वर्ड का यूज कर रहा हूं, न्यूक्लियॉन मतलब न्यूक्लियस में रहने वाले लोग, लाइक इंडियंस, इंडिया में रहने वाले लोग, है ना। तो just like Indians they are nucleons. तो न्यूक्लियॉन्स कौन होंगे? न्यूट्रॉन और प्रोटॉन। इनके बीच में काम करती है ये फोर्स। ये फोर्स किन के बीच में काम करती है? ये फोर्स काम करती है एक्ट्स बिटवीन जो एलिमेंट्री पार्टिकल्स होते हैं, जब न्यूक्लियर ट्रांजिशंस वगैरह होती हैं, लाइक बीटा डीके। अब ये कुछ बातें हो सकता है शायद आपके ऊपर से जा रही हूं, बट नेवर माइंड, हमें टेंशन लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। एलिमेंट्री पार्टिकल लाइक, uh, दो एलिमेंट्री पार्टिकल की बात करें, जब एक बीटा डीके होता है, पहले हम बात कर लेते हैं, जब बीटा डीके होता है तो दो एलिमेंट्री पार्टिकल बनते हैं, न्यूट्रिनो, एंटी न्यूट्रिनो, ठीक है। तो जो भी छोटे छोटे एलिमेंट्री पार्टिकल्स हैं उनके अंदर, उनके अंदर जो फोर्स प्रेजेंट होती है, वहां पे जो फोर्स रिस्पॉन्सिबल होती है that is called weak nuclear force. और आप देखो कि इनकी जो रेंज है वो बहुत कम है, इसलिए ये सबसे लेट डिस्कवर होने वाली फोर्सेस हैं। ये सबसे पहले हो गई थी, ये भी आसपास ही हो गई थी, बट ये बाद में डिस्कवर हुई हैं। क्यों डिस्कवर हुई हैं? क्योंकि इनकी रेंज बहुत कम है, तो बहुत कम है तो डिटेक्ट करना भी बहुत मुश्किल है, ठीक है। बट और जैसे इसके अंदर बेसिक फॉर्मूला है हमारे पास फोर्स का, एक बेसिक फॉर्मूला आ गया, उसके लिए भी एक बेसिक फॉर्मूला आ गया, इन दोनों के लिए कोई बेसिक फॉर्मूला हमारे पास ऐसा नहीं है कि हम कैलकुलेट करेंगे वैल्यू डाल करके कि कितनी फोर्स लग रही है, ठीक है। So these are the forces. एक हमने ये नहीं कहेंगे कि हमने कोई अच्छा तरह से डिस्कस, इलेबोरेट तरीके से डिस्कस किया, हमने जस्ट एक टच ले लिया ऊपर ऊपर से कि क्या है इनका, इसका रैंक 1, इसका रैंक 2, इसका रैंक 3 और इसका रैंक 4, ठीक है। और एक आइडिया अगर हम लें कि कितना फर्क है इन सब के बीच में, तो हम कैसा ले सकते हैं कि सपोज करो अगर इसकी स्ट्रेंथ को हम यूनिट मानते हैं कि इसकी स्ट्रेंथ 1 है, तो इसकी स्ट्रेंथ उसके कंपैरिजन में कितनी होगी, ten raised to power minus two. Ten raised to power minus two मतलब one upon hundred. One upon hundred मतलब इससे 100 टाइम्स कम, इसका हंड्रेड पार्ट, ये फोर्स इससे हंड्रेड पार्ट है, इसका इतना सा फ्रैक्शन है, जस्ट इतनी वीक है इससे, ओके। बट अब इसकी आदत आप डालें, इसकी बजाय वन अपॉन हंड्रेड की बजाय टेन रेस्ट पावर माइनस टू की पावर आप ज़्यादा इजीली रीड करें तो ज़्यादा अच्छा है। तो ये छोटी है इससे, इसका फैक्ट, इसका असर छोटा है। और ये वाली उसकी कंपैरिजन में ten raised power minus thirteen, मतलब वन अपॉन टेन की power thirteen, zero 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 zero, और ये वाली 10 की पावर माइनस थर्टी एट। अब ये क्या लिखा, एक बार दोबारा समझते हैं कि अगर किन्हीं दो फोर्सेस, दो पार्टिकल के बीच में अगर स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स लग रही है, अगर वो 1 न्यूटन है, अगर वहाँ पे स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर ना लग करके इलेक्ट्रोमैग्नेटिक लगती तो वो कितनी होती, ten raised to power minus two newton होती, कम हो जाती। अगर ये फोर्स लगती तो और कम हो जाती, और अगर ये फोर्स लगती तो बहुत ही कम हो जाती, लगभग ना के बराबर हो जाती। ठीक है, तो ये था हमारा universal forces. Hope you get that. Okay, so now जो हमें डिस्कस करना है वो है लॉज ऑफ physics. Physics के अंदर जो लॉज हैं, जो उनका नेचर है वो किस तरह का है, किस तरह के लॉज हम यहाँ पे फॉलो करने वाले हैं, उसके बारे में थोड़ा सा डिस्कशन कर लेते हैं। पहली बात तो ये समझो कि जो भी physics के अंदर लॉज आते हैं, देखो physics के अंदर लॉ के नाम पे आपने क्या पढ़ा है, ग्रेविटेशन लॉ पढ़ा हुआ आपने, और laws of motion पढ़े हैं आपने, F is equal to M A, इस तरह की इक्वेशंस भी पढ़ी हैं आपने, तो काफ़ी कुछ कर भी रखा हमने, ठीक है। बट ये समझो कि वो जो लॉज हैं उनका नेचर कैसा है, किस तरह के हैं वो। तो अगेन रिमाइंड करा रहा हूँ, ये चीज़ें सिर्फ आपको दिमाग में रखनी है, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं है। क्लियर? तो इन लॉज का कैसा नेचर है, ये लोग, ये जो लॉज हैं ये एब्सोल्यूट नहीं होते, ये एब्सोल्यूट नहीं होते। ऐसा आपको नहीं मान के चलना कि जैसा आपको लॉ सिखाया ये हमेशा वैसा ही काम करेगा। ये मैथ्स की तरह पे नहीं है कि two plus two is always equal to four, नहीं, यहाँ पे कभी-कभी बदल जाती है सिचुएशंस। जैसे अभी अपन ने बात की थी कि जो पॉजिटिव चार्जेस हैं वो एक दूसरे को रिपेल करेंगे, बट न्यूक्लियस के अंदर वो एक दूसरे के साथ चिपक के रहते हैं। और कितने स्पेस में रहते हैं, ten raised power minus fifteen metre. ये साइज किसका है, ये न्यूक्लियस का साइज है। क्लियर? तो physics के laws as per the situation, as per their range, वो बदलते रहते हैं, उनकी फॉर्म चेंज होती रहती है। क्लियर? तो हमें स्टिक टू द वर्ड नहीं रहना कि अगर हमें कह दिया ऐसा तो ऐसा ही ऐसा, ठीक है। हार्ड एंड फास्ट रूल्स नहीं है ये वाले, ओके। और हर जगह पे इक्वली एप्लीकेबल नहीं होते ये रूल्स। क्लियर? जैसे फॉर एन एग्जाम्पल अगर हम बात करें, आपने पढ़ा F is equal to M A, ये रूल भी हर जगह वैलिड नहीं है। बहुत माइन्यूट पार्टिकल्स की बात करते हैं अगर अपने, तो वहाँ पे रूल जाकर के फेल हो जाता है। बहुत हाई स्पीड से कोई चीज़ चल रही है तो ये जाकर के वहाँ पे फेल हो जाता है। क्लियर? तो इस तरह के जो भी रूल्स हमने पढ़े हैं उनके अंदर यही लिमिटेशंस हैं जिसको हम physics के लॉज का नेचर कह सकते हैं। बट आगे चलते हैं, physics के अंदर किस तरह के लॉज पढ़ते हैं हम। आ, जिससे हम पता चल सके कि कैसे चीज़ें चल रही हैं। लाइक ग्रेविटेशनल लॉ पढ़ा हमने, यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन, हमने laws of motion पढ़े हैं वैसे, या जो बेसिक कुछ लॉज पढ़ते हैं अपने वो हम यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। बाकी तो हम as per the chapter discuss करेंगे। लाइक हम पढ़ते हैं लॉज ऑफ कंजर्वेशन, जिसमें से आपने दो लॉ तो जरूर पढ़ रखे हैं। लॉ ऑफ कंजर्वेशन, इसको मैं अभी शॉर्ट में एल ओ सी लिख दिया करूंगा, ठीक है। लॉ ऑफ कंजर्वेशन किस किस का पढ़ा आपने? आपने दो लॉ ऑफ कंजर्वेशन पढ़े हैं। L O C of energy आपने पढ़ रखा है और आपको बहुत अच्छे से याद भी होना चाहिए, I guess if I am not wrong, कि energy can neither be created nor be destroyed but can be transformed from one form to another. पढ़ा आपने? तो बस यही है कि एनर्जी हमेशा कंजर्व रहती है किसी भी सिस्टम की, ना तो उसने डिस्ट्रॉय होना है ना ही उसने क्रिएट होना है, वो हमेशा जितनी है उतनी ही रहती है, अपनी फॉर्म बदलती रहती है, किसी और लेस यूजफुल फॉर्म में डिसिपेट हो सकती है, अदरवाइज वो डिस्ट्रॉय होने वाली नहीं है। ओके, फिर जो हमने लॉ पढ़ा है, जस्ट रिकॉल कर रहे हैं अपने, इसके अंदर कुछ ज्यादा खास बात नहीं कर रहे। Law of conservation of mass, ये टेंथ क्लास के अंदर फर्स्ट चैप्टर के अंदर आपने पढ़ा था इसको कि रिएक्शन बैलेंस करने की क्या जरूरत है। तो इस लॉ को फुलफिल करने के लिए तो जरूरत पड़ी थी रिएक्शन को बैलेंस करने की, है ना, इफ यू रिमेंबर। तो मास का कंजर्वेशन वाला लॉ ये क्या कहता है? ये कहता है कि mass can neither be created nor be destroyed. तो mass on the reactant side must be equal to mass on the product side, total mass, है ना, total mass must be equal on the both sides, होना चाहिए ऐसा। अगर नहीं है इट मीन्स कुछ गड़बड़ है, और गड़बड़ है तो हम उस गड़बड़ को कैसे रिमूव करते हैं? बैलेंसिंग करके, है ना। अब एक और लॉ है, और एक और चीज अब यहाँ पे हम पढ़ते हैं कि ये दो चीजें हम करके आए हैं, एक्चुअली में ये रूल अपने आप में पूरा कंप्लीट नहीं है और ये रूल भी अपने आप में पूरा कंप्लीट नहीं है। कैसे? आपने आइंस्टीन की बड़ी ही फेमस इक्वेशन देख रखी है, E is equals to M C square. Equation क्या कहती है ये? क्या कहती है इक्वेशन ये? कि एम माने मास, ई माने एनर्जी, है ना, और सी तो एक कांस्टेंट है, speed of light three into ten raise to power eight metre per second, ये इसकी वैल्यू है, ये तो फिक्स है। तो मतलब जो वेरिएबल्स बचे वो एक तो बची एनर्जी और दूसरी बचा मास, सिर्फ ये दो चीजें बची और कुछ तो बचा है नहीं इसके अंदर। क्लियर? तो ये इक्वेशन जस्ट आपको ये बताती है कि एनर्जी और मास इक्विवेलेंट है, इंटरकन्वर्टेबल है, मास से एक particular amount of energy generate की जा सकती है और एनर्जी से particular amount of mass generate किया जा सकता है। होप है आपने सुना हुआ है। और इसको एक्सप्लेन करने के लिए मैं एग्जांपल लेता होता हूं महाभारत या रामायण का, जिसके अंदर ये आइंस्टीन ने तो बाद में बताया, आपने लोग तो पहले ही खेल कर गए कि आपने देखा होगा ना रामायण महाभारत में एक तीर इधर से आया, एक तीर इधर से आया और टकराया धुड़ुम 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 धुड़ुम, और ये दोनों गायब। तो मास से क्या बन गई, एक बहुत ज़्यादा एनर्जी, आग से निकलते हैं ना सब, और वो क्या करते हैं, एक धनुष ऐसे खींचते हैं, आँख बंद करके कुछ एक मंत्र मंत्र बोलते हैं और वहाँ पे एक तीर आ जाता है उनमें, है ना। इट मीन्स कि एनर्जी अपनी उन अपनी यूज़ की उन्होंने और क्या बना लिया, एक तीर, एक एरो बना लिया वहाँ पे, है ना। तो आते हैं वापस physics पे कि एनर्जी और मास इंटरकन्वर्टेबल है, तो इस इक्वेशन ने इन दोनों का काम खराब कर दिया। इन दोनों लॉ की बजाय एक नया लॉ आया, कलेक्टिव लॉ, जिसको हम कह सकते हैं law of conservation of mass energy, ठीक है। और किसकी वजह से आया ये? आइंस्टीन की वजह से। तो आइंस्टीन ने कहा कि एनर्जी एक कंजर्व्ड क्वांटिटी नहीं है, मास भी अपने आप में एक कंजर्व्ड क्वांटिटी नहीं है। कंजर्व्ड क्वांटिटी है तो वो कौन है? वो एक अलग क्वांटिटी आप बना दो, उसे आप कहो मास एनर्जी। क्लियर? अब ये कंजर्व्ड है क्योंकि अगर कहीं पे मास गायब हुआ है तो एनर्जी बन गई होगी, एनर्जी गायब हुई है तो मास बन गया होगा। इट मीन्स ये दोनों गायब हो सकते हैं, बट ऐसा नहीं है कि मास गायब हो और एनर्जी ना बने, और एनर्जी गायब हो और मास ना बने। क्लियर? सो अब से आप याद रखो कि law of conservation of energy, law of conservation of mass, इन दोनों की जगह जो एब्सोल्यूट चीज है वो है law of conservation of mass energy. But ये सिर्फ जब अपने जहां डिस्कस कर रहे हैं वहां, अदरवाइज हम हर जगह पे law of conservation of energy और law of conservation of mass intact use करने वाले हैं, क्योंकि वहां पे डायरेक्टली हम इसको यूज में नहीं लेते। For an example chapter first class 10 की जो केमिकल रिएक्शंस है, वहां आपका कोई मास एनर्जी में तो कन्वर्ट हो नहीं रहा, तो वहां पे आपको इस मास एनर्जी की जरूरत नहीं है, आपका काम इसी से सिंपल लेवल में चल जाएगा। अब टेंथ क्लास वालों को, बच्चों को ये समझाते फिरें तो समझ तो जाएंगे, बट क्यों हर्डल क्रिएट करें हम, क्यों एक नई टर्म इंट्रोड्यूस करें वहां पे जब तक जरूरत नहीं है। इसी तरह से लॉ ऑफ कंजर्वेशन और किस किस के लिए है? लॉ ऑफ कंजर्वेशन है हमारे पास चार्ज के लिए कि कोई भी सिस्टम है उसमें टोटल चार्ज कांस्टेंट रहता है और कहीं पे भी चार्ज अगर बन रहा है, डिस्ट्रॉय हो रहा है, तो जो उसका नेट रिजल्ट रहेगा वो हमेशा सेम रहेगा, ठीक है। और कौन से लॉ ऑफ कंजर्वेशन होते हैं हमारे पास? और होते हैं law of conservation of momentum. I think you can recall momentum क्या है, नहीं रिकॉल कर पा रहे तो कोई बात नहीं। मोमेंटम माने मास इंटू वेलोसिटी, एक प्रोडक्ट था सिंपल सा, एक ऐसी क्वांटिटी जो motion को अच्छे से डिस्क्राइब करने के लिए बताई गई थी। तो ये क्या कहता है कि मोमेंटम हमेशा एक सिस्टम का कंजर्व रहता है। क्लियर? और ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, हम जब इलेवन के अंदर आगे चलेंगे तो आपको इसकी इंपॉर्टेंस समझ में आएगी। मोमेंटम के अंदर भी आगे तीन तरह का मोमेंटम ले सकते हैं अपने, एक लीनियर मोमेंटम, एक होता है रोटेशनल मोमेंटम, और एक अगर कोई बॉडी लीनियर मोमेंटम कब, जब कोई बॉडी लीनियर motion कर रही है, रोटेशनल कब, जब रोटेशनल motion कर रही है, और अगर कोई बॉडी दोनों motion कर रही हो तो वहां पे आता है टोटल मोमेंटम।
तो ये भी कंजर्व रहता है, ये भी कंजर्व रहता है, ये भी कंजर्व रहता है। अब कैसे कंजर्व रहता है, टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है कि सर हमने बात की समझ तो नहीं आया, ये तो समझ में आ गया, उसके आगे समझ में नहीं आ रहा, तो कोई भी समझने वाली ज़रूरत नहीं है। बस आपको सुनाना था आपके दिमाग के अंदर, दिखानी थी पिक्चर कि हमारे पास physics के अंदर कुछ एक लॉज हैं, ये कुछ एक बेसिक लॉज हैं, कंजर्वेशन लॉज कह देते हैं जिनको अपने, और ये हमेशा फॉलो होते हैं। ठीक है, ये बेसिक लॉज हैं, ये हमेशा यूनिवर्सल लॉज हैं, ये हमेशा हर जगह पे फॉलो होते ही होते हैं। क्लियर? तो अब इसी के साथ हम एंड करते हैं इस चैप्टर को, chapter number 1, the physical world. एक बार रिकॉल करते हैं कि हमने इसमें डिस्कस क्या किया। अगेन रिमाइंड करवा रहा हूँ कि ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट नहीं है और नॉलेज के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। आप इसको अलग-अलग बुक से एक्सप्लोर करो तो आपको और डेप्थ मिलेगी, जस्ट इंट्रो मिलेगा कि आपने जो physics सुना है, physics का मतलब क्या है, physics का स्कोप क्या है, physics के अंदर आप क्या पढ़ोगे, physics किन का आंसर देती है, physics किन लॉज पे चलती है, physics इस पूरे नेचर को समझने का एक तरीका है। ठीक है, तरीका है बस समझने का, काम नेचर के, प्रोसेसेस नेचर के, तरीका समझने का हमारा। हाँ, उसका एप्लीकेशन क्या है कि हम उस तरीके को समझ करके अपनी लाइफस्टाइल के अंदर उसको अडॉप्ट कर सकते हैं, हमारे डे टू डे वर्क को ज़्यादा बेनिफिशियल कह सकते हैं, ज़्यादा प्रोडक्टिव बना सकते हैं। क्लियर? फिर हमने डिस्कस की universal forces, the most important topic, कि कौन सी फोर्सेस हैं, किस किस रैंक पे हैं वो, किस किस तरह के पार्टिकल के बीच में लगती हैं, ये सब हमने डिस्कस करा। फिर हमने कुछ लॉज ऑफ कंजर्वेशन डिस्कस करे, स्कोप एंड एक्साइटमेंट डिस्कस करा। ठीक है, तो hope you got all the content. So all the best and keep watching.